आईसीसी cricket World Cup 2023 का सैंतीसवां ओडीआई मैच जो कि कल इंडिया वर्सेस साउथ अफ्रीका खेला जाने वाला है। तो दोस्तों, क्या इस मैच में भी आपको शक है कि रोहित शर्मा नहीं चलने वाला है या फिर विराट कोहली नहीं चलने वाला है, मोहम्मद शमी नहीं चलने वाला है, जसप्रीत बुमराह नहीं चलने वाला है, मोहम्मद सिराज नहीं चलने वाला है? शक तो नहीं है ना भाई? ये इंडिया है, यहां पर वही होगा जो इंडिया चाहेगा। देख लेना कल के मैच में ईडन गार्डन में वो धमाल इंडिया करने वाला है ना जो अब तक आपने नहीं देखा है। तो फाइनली इस मैच में कौन-कौन खिलाड़ी इंपॉर्टेंट होने वाले हैं सब कुछ एक-एक करके बताऊंगा भाई। और आज के इस वीडियो में 9 फिक्स प्लेयर मैं लेके जा रहा हूं, 9 फिक्स प्लेयर और 5 ट्रम्प प्लेयर जो आपके लिए बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट होने वाले हैं। अगर फाइनली आप Grand League क्रैक करना चाहते हो ना तो वीडियो पूरा देख के जाना भाई, बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट है। और आगे मैं आपको पिच रिपोर्ट, प्लेयर स्टेट्स, उसके बाद head to head records, venue records, player battle, over bowler by bowlers, उसके बाद दो टीमों का कॉम्बिनेशन, सीबीसी का राइट कंटेंडर, ये सब कुछ एक ही वीडियो में बताने वाला हूं भाई, इसी वीडियो में। तो वीडियो को छोड़ के मत जाना। और इस वीडियो में मैंने तीन तीन गिववे रखा हुआ है। पहला giveaway first like first comment का 2 विनर बनाने वाला हूं, उसके बाद सुपर कमेंट का 2 विनर बनाने वाला हूं। तो अगर आप भी फर्स्ट लाइक फर्स्ट कमेंट या सुपर कमेंट का विनर बनना चाहते हैं ना तो जाओ फटाफट से कमेंट करो और प्यारा सा कमेंट करना भाई, ताकि मैं आपको गिववे विनर बना सकूं। उसके बाद इस वीडियो में एक सवाल मैं पूछने वाला हूं जो बड़ा ही आसान हो, होने वाला है, ठीक है ना। तो वीडियो को छोड़ के मत जाना अगर गिववे विनर बनना चाहते हो तो। चलो आगे बढ़ने से पहले दबाकर एक लाइक करो, आप लोगों का प्यार और समर्थन मिलता है तो बहुत अच्छा लगता है। आज के इस वीडियो में लाइक टारगेट है ओनली 2000, ये बहुत कम है भाई, क्योंकि आप लोगों का बहुत प्यार समर्थन मिलता है ना भाई, इसके लिए ये सिर्फ 2000 रखा हुआ है। बाकी आप अपने भाई के लिए 4000 5000 भी कर सकते हो, ये मुझे पता है, ये भरोसा है इतना। तो अपने दोस्तों में फटाफट से शेयर कर दो ताकि ये लाइक टारगेट ना जल्दी ही पूरा हो जाए। चलो हम बात कर लेते हैं, ये जो मैच है भाई, ये मैच ईडन गार्डन के महाग्राउंड में खेला जाने वाला है 5 नवंबर दोपहर 2 बजे। बहुत ही इंपॉर्टेंट वीडियो है, छोड़ के मत जाना। चलो आगे बढ़ते हैं। यहां पर सबसे पहले दोस्तों रिक्वेस्ट है आपसे, अगर अभी तक आपने Telegram Channel को ज्वाइन नहीं किया हुआ है तो लिंक डिस्क्रिप्शन में और इस वीडियो के फर्स्ट कमेंट में भी टॉप पे पिन किया हुआ है, जहां आप बड़े आसानी से कर सकते हैं। क्योंकि यहां पर मैं आपको सब कुछ फ्री में प्रोवाइड करता हूं तो ये बहुत ही जरूरी है। उसके बाद पहली बार इस चैनल पे आए हो, पहली बार आप इस वीडियो को देख रहे हैं तो आप लोगों का स्वागत है भाई इस चैनल पे। फटाफट से सब्सक्राइब कर लो, यहां पे लाखों लोग इस चैनल का फायदा उठा रहे हैं, तो आप पीछे क्यों रहोगे, फटाफट से यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लो, ठीक है। और साथ ही साथ बेल नोटिफिकेशन को ऑल पे सेट कर लेना, ताकि जब भी मैं कोई फ्रेश वीडियो लाऊं ना उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंचे। चलो आगे बढ़ते हैं और यहां पर सबसे पहले हम देख लेते हैं इस ग्राउंड पे क्या रिकॉर्ड है मैचों का। तो यहां पर हम जानने वाले हैं इस ग्राउंड पे टोटल मैचेस जो है ना भाई अभी तक जो खेले गए हैं वो है 32।
बत्तीस मैचेस यहां पे खेले गए। बैटिंग फर्स्ट करने वाले ने 19 मैचेस को विन किया, वहीं बैटिंग सेकंड करने वाले ने 13 मैचेस को विन किया। तो यहां पे उम्मीद है कि जो भी टीम टॉस जीतेगी वो फर्स्ट बैटिंग करना पसंद करेगी, क्योंकि फर्स्ट बैटिंग करने वाले को थोड़ा सा ज्यादा एडवांटेज है। अब एक नजर यहां पे हम डालेंगे एवरेज स्कोर पे फर्स्ट बैटिंग की, तो दो सौ तिरपन का है, ठीक है ना। वहीं पे हाईएस्ट स्कोर इंडिया ने यहां पे चार सौ चार रन बनाया था पांच विकेट के नुकसान पे। लोएस्ट स्कोर की बात करें इंडिया का ही है, एक सौ बीस रन पे अपना दस विकेट फेंक दिया था। अब यहां देखो स्कोरिंग पैटर्न, दो सौ से नीचे यहां पे पांच बार बना है, वहीं पे दो सौ और दो सौ उनचास के बीच में दस बार बना है, और ढाई सौ और दो सौ निन्यानवे के बीच में ग्यारह बार बना है, और तीन सौ से ऊपर यहां पर छह बार बना है। तो ओवरऑल देखा जाए तो ये विकेट ना, ये पिच बैलेंस होने वाला है, जहां पर बॉलर्स और बैट्समैन दोनों को इक्वल सपोर्ट मिलने वाला है। यहां पर अच्छे स्कोर के साथ ना विकेट्स भी अच्छे खासे गिरते हैं, वो फाइनली आपको आगे पता चलने वाला है। सारा कैलकुलेशन मैं आपको आगे बताने वाला हूं। एक नजर हम यहां पे वेदर रिपोर्ट पे डालेंगे तो कोलकाता का जो वेदर रिपोर्ट है, तापमान है बत्तीस दशमलव छह डिग्री सेल्सियस यहां पे तापमान नापा गया। वहीं पे ह्यूमिडिटी की बात करें चौवन परसेंट है और बारिश का भी चांस है भाई, लेकिन सिर्फ छह परसेंट है। तो मुझे लगता है कि यहां पर पूरे ओवर का मैच आपको बड़े आसानी से देखने को मिल जाएगा। चलो आगे बढ़ते हैं और आगे यहां पर सबसे पहले हम देखेंगे रिसेंट मैचेस इस ग्राउंड पे जो हुए हैं ना, इसके ऊपर नजर डालना हमारा जरूरी है, क्योंकि यहीं पे फाइनली हमको पता चलने वाला है कि आगे इस मैच में क्या हो सकता है। अगर हम पिछला रिकॉर्ड देखेंगे तभी हम इस मैच में एक अच्छी टीम क्रिएट कर पाएंगे। यहां पर सब कुछ एक एक करके मैं आपको बताने वाला हूं। देखो इकतीस अक्टूबर दो हज़ार तेईस को इसी वर्ल्ड कप में बांग्लादेश और पाकिस्तान का मैच हुआ था। बांग्लादेश फर्स्ट बैटिंग करते हुए दो सौ चार रन बनाया था दस विकेट के नुकसान पे। वहीं पे पाकिस्तान ने दो सौ पांच रन बना करके इस मैच को विन कर लिया था। अब देखो फर्स्ट इनिंग में यहां पे टोटल दस विकेट गिरे, सेकेंड इनिंग में सिर्फ यहां तीन विकेट गिरे, टोटल यहां पे तेरह विकेट गिर गए थे। पेसर को आठ और स्पिनर को पांच। देखते जाना अट्ठाईस अक्टूबर दो हज़ार तेईस को इसी वर्ल्ड कप में नेदरलैंड और पाकिस्तान बांग्लादेश के बीच में हुआ था मैच। नीदरलैंड फर्स्ट बैटिंग करते हुए दो सौ उनतीस रन का टारगेट दिया था दस विकेट के नुकसान पे। वहीं पे बांग्लादेश एक सौ बयालीस रन पे ही अपना दस विकेट फेंक दिया था। अब देखो यहां पर फर्स्ट इनिंग में कितने विकेट्स गिरे, टोटल नौ। सेकेंड इनिंग में यहां पे नौ, टोटल अठारह विकेट्स गिर गए थे। पेसर को यहां पे तेरह और स्पिनर को सिर्फ पांच विकेट। अब देखो यहां पे बारह जनवरी दो हज़ार तेईस को श्रीलंका और इंडिया के बीच में मैच हुआ था। अब देखो श्रीलंका फर्स्ट बैटिंग करते हुए दो सौ पंद्रह रन का टारगेट दिया था दस विकेट के अनुसार पे। वहीं पे दो सौ उन्नीस रन बना करके इंडिया ने इस मैच को चेस कर लिया था। अब देखो यहां पर फर्स्ट इनिंग में टोटल नौ विकेट्स गिरे और सेकेंड इनिंग में छह, टोटल यहां पे पंद्रह विकेट्स गिरे। अब यहां पे दस विकेट लेकर गए पेसर और पांच विकेट स्पिनर को मिले। तो यहां पे आपको एक चीज समझ में आ गया होगा कि यहां पर ज्यादातर विकेट्स ना पेसर लेके जाते हैं, स्पिनर को बहुत कम विकेट्स मिल रहे हैं, ठीक है ना। तो उसके अकॉर्डिंग कैसे आप टीम क्रिएट करोगे, कैसे कॉम्बिनेशन लगाओगे, किस पेसर को लेना है, किस स्पिनर को लेना है, सब कुछ एक एक करके बताऊंगा।
आज फाइनली सारे खिलाड़ियों के ऊपर डेप्थ एनालिसिस करने वाला हूं, वीडियो को छोड़ के मत जाना, बहुत पछताओगे, ठीक है। चलो आगे बढ़ने से पहले दोस्तों, अगर अभी तक आपने हमारे Instagram को फॉलो नहीं किया है, जहां पर आप मुझसे मैसेज के थ्रू बातें भी कर सकते हैं, तो लिंक डिस्क्रिप्शन में जाकर के फॉलो कर लो। उसके बाद Facebook Page को भी फॉलो कर लेना, वहां भी मैं अपडेट रहता हूं, और WhatsApp Channel को भी ज्वाइन करना। इन सब का लिंक आपको इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। चलो आगे बढ़ते हैं और यहां पर हम हेड टू हेड रिकॉर्ड देखने वाले हैं पिछले 10 मैचों का। जब ये दोनों टीम आमने सामने पिछले 10 मैचों में हुई तो इनका क्या रिकॉर्ड रहा वो फाइनली यहां पे जानने वाले हैं। तभी आप एक अच्छी टीम क्रिएट कर पाओगे। देखो पिछले 10 मैचों में इंडिया ने 5 मैचेस को विन किया और 5 मैचेस को लॉस किया। वहीं साउथ अफ्रीका ने 5 मैचेस को विन किया और 5 मैचेस को लॉस किया। तो ओवरऑल यहां पे फिफ्टी, फिफ्टी परसेंट का मामला है भाई, मतलब दोनों टक्कर की टीम है, यहां पे टक्कर होने वाली है। लेकिन मुझे लगता है कि ये मैच भी इंडिया जीतने वाली है। जैसा कि मैं सारे वीडियो में बता रहा हूं, इंडिया एक भी मैच इस वर्ल्ड कप में हारने वाले नहीं है, वर्ल्ड कप सीधा लेकर जाने वाली है। ये चीज आपको ध्यान में रखना है और उसके अकॉर्डिंग ही आपको टीम बनाना है, ठीक है। यहां पे देखो bowling stats of last 3 matches की यहां पे हम बात करेंगे तो आप देखेंगे पेसर को टोटल 3 मैचों में 31 विकेट मिले, फर्स्ट इनिंग में 19 और सेकंड इनिंग में 12। दोनों इनिंग्स के लिए पेसर यहां पे हावी रहने वाले हैं। अब स्पिनर की बात करें, पिछले 3 मैचों में 15 विकेट्स मिले, फर्स्ट इनिंग में 9 और सेकंड इनिंग में 6। तो यहां पे क्वालिटी स्पिनर को लेना है, किस स्पिनर को लेना है वो फाइनली आपको मैं आप, आगे बताने वाला हूं, तो बने रहना वीडियो पे, ठीक है ना दोस्तों। अगर इस World Cup 2023 में अगर अच्छी विनिंग चाहते हो, अच्छे रैंक पे जाना चाहते हो, Grand League को क्रैक करना चाहते हो, तो ये वीडियो जरूर से देख लेना भाई। 10 से 12 मिनट की वीडियो है, ज्यादा टाइम नहीं लगेगा, लेकिन बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट वीडियो है। हमने यहां पे फाइनली बताया हुआ है कि इस World Cup 2023 में आप Grand League को कैसे जीत सकते हैं। 3 टिप्स बताया हूं और बहुत ही महत्वपूर्ण टिप्स है जो आप समझ करके ना बहुत ही अच्छी टीम बनाओगे और मेगा Grand League को बहुत इजीली फाइंड आउट कर जाओगे। तो वीडियो को देख लेना, लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा और एंड स्क्रीन पर भी मिल जाएगा। जब ये वीडियो खत्म होगा ना, लास्ट में आपको मिल जाएगा, तो जरूर से वीडियो को इस वीडियो को देखने के बाद देख लेना। चलो आगे बढ़ते, आगे यहां पर बढ़ते और यहां पर इंडिया का प्रोबेबल 11 देख लेते हैं क्या हो सकता है भाई। तो रोहित शर्मा और शुभमन गिल दोनों ओपनिंग करते हुए दिखेंगे। उसके बाद विराट कोहली वन डाउन पे श्रेयस अय्यर, उसके बाद लो-, लोकेश राहुल, सूर्यकुमार यादव, रविंद्र जडेजा, मोहम्मद सिर-, शमी, कुलदीप यादव, उसके बाद जसप्रीत बुमराह और मोहम्मद सिराज। देखो यहां पे सूर्यकुमार यादव की जगह हो सकता है आपको आ, ये, आ, हार्दिक पांड्या भी खेलता हुआ दिख सकता है, तो वो मैं आपको टेलीग्राम पे बता दूंगा अगर ऐसा हुआ तो। चलो आगे बढ़ते हैं, आगे हम यहां पर देख रहे थे साउथ अफ्रीका का प्लेइंग 11 क्या हो सकता है। यहां पर देखो साउथ अफ्रीका का प्लेइंग 11 में क्विंटन डिकॉक और तेम्बा बवुमा ये दोनों ओपनिंग करता हुआ आपको दिखेगा। वन डाउन पे R Anderson, Aiden Markram, Heinrich Klaasen, David Miller, Marco Jansen, Keshav Maharaj, Kagiso Rabada, जी कौर जी, उसके बाद लुंगी नगेरी, तो कुछ ऐसा प्लेइंग इलेवन साउथ अफ्रीका का रह सकता है। अगर इन दोनों टीमों में कुछ भी बदलाव हुआ ना भाई, वो मैं टेलीग्राम पे आपको इन्फॉर्म कर दूंगा। Telegram Channel को पक्का से ज्वाइन करना, लिंक डिस्क्रिप्शन में और फर्स्ट कमेंट में आपको टॉप पे पिन किया हुआ मिल जाएगा, जरूर से कर लेना भाई। चलो आगे बढ़ते हैं। आगे यहां पर हम विकेट कीपर सेक्शन की बात कर लें तो विकेट कीपर सेक्शन में भाई इंडिया की तरफ से लोकेश राहुल और साउथ अफ्रीका की तरफ से क्विंटन डिकॉक और हेनरिच क्लासेन। फाइनली यहां पे हम जानने वाले हैं कि कौन खिलाड़ी यहां पे इंपॉर्टेंट होने वाला है। देखो यहां पे बात कर लें इंडिया की तरफ से लोकेश राहुल की, तो देखो लगातार एवरेज पारी खेल के दे रहा है आपको। हेड टू हेड में 25 का एवरेज है जब साउथ अफ्रीका के अगेंस्ट खेलता है। वेन्यू पे बहुत गजब रिकॉर्ड है भाई, 75 का एवरेज है, तो इंपॉर्टेंट रहेगा लेके जाना। लेकिन आप ज्यादातर टीमों पे लेके जाना, एक टीम पे आप ड्रॉप करना, एक टीम पे, ठीक है ना, बाकी आप ज्यादा टीम पर लेके जाना, ठीक है। अब साउथ अफ्रीका की तरफ से बात करें, क्विंटन डिकॉक खेलता हुआ दिखेगा, हेनरिच क्लासेन। अब क्विंटन डिकॉक का यहां पे स्टेट्स हम देखने वाले हैं, 114, 24, 174, मतलब के देखो 174 बहुत ही जबरदस्त पारी खेला था, उससे पहले 109 और 100, 114 भी पिछले मैच में बनाया था। हेड टू हेड में यहां पे 56 का एवरेज है, जब इंडिया के अगेंस्ट खेलता है तो 56 के एवरेज से खेलता है, वेन्यू पे अभी तक नहीं खेला हुआ है, तो इंपॉर्टेंट रहेगा लेके जाना। बाकी आप मेगा Grand League का पॉइंट ऑफ व्यू से ना एक टीम या दो टीम पे आप ड्रॉप कर सकते हो, क्योंकि बड़े प्लेयर को ड्रॉप करना होता है ना भाई, तो ड्रॉप कर सकते हो, आप रिस्क ले सकते हो। हेनरिच क्लासेन की बात करें, एवरेज पारी खेल के दे रहा है, यहाँ पे उनचास का एवरेज है जब इंडिया के अगेंस्ट खेलता है, वेन्यू पे अभी तक नहीं खेला हुआ है ईडन गार्डन में, ठीक है ना। तो ये भी आप Grand League में जब जैसे क्विंटन डिकॉक को अगर आप ड्रॉप करते हो तो हेनरिच क्लासेन को जरूर से अपनी टीम में कंसीडर करना, ठीक है ना, मतलब Grand League के पॉइंट ऑफ व्यू से, ठीक है। चलो आगे बढ़ते हैं, यहां पर बैटिंग सेक्शन में हम देख लेते हैं दोस्तों, बैटिंग सेक्शन में क्या इंपॉर्टेंट रहने वाला है, कौन कौन इंपॉर्टेंट रहने वाला है, फाइनली यहां पर हम जानने वाले हैं। देखो यहां पर दोस्तों मैं आपको बता दूं, मैं थोड़ा ऊपर कर लूं इसको ताकि आपको आसानी हो देखने में, ठीक है ना। देखो इंडिया की तरफ से पांच बैट्समैन यहां पे खेलते हुए दिखेंगे, पांच बैट्समैन। अब फाइनली रोहित शर्मा की बात करें, पिछले मैच में चार रन पे आउट हो गया था, उससे पहले सतासी, छियालीस, अड़तालीस, गजब फॉर्म में है भाई। यहां पर हेड टू हेड में तैंतीस का एवरेज है, वेन्यू पे छियानवे का एवरेज है, ठीक है ना। तो बहुत सारे लोगों को यह लगेगा इस मैच में चलेगा नहीं, लेकिन भाई इस मैच में रोहित शर्मा बहुत तगड़ा चलने वाला है, लेके जरूर से जाना भाई। शुभमन गिल की बात करें, बिरानवे पिछले मैच में नौ, उससे पहले छब्बीस, उससे पहले तिरपन, हेड टू हेड में छब्बीस का एवरेज है और वेन्यू पे अच्छा रिकॉर्ड नहीं है, इक्कीस का है, ठीक है ना। फिर भी आप जैसे कि चार टीम बनाते हो, दो पे लेके जाना, दो पे ड्रॉप कर देना, ठीक है। विराट कोहली बहुत इंपॉर्टेंट होने वाला है इस मैच में भाई, पिछले मैच में बहुत शानदार पारी खेला था अट्ठासी का, ठीक है ना। अब देखो यहां पे हेड टू हेड में इकसठ का एवरेज है और वेन्यू पे सैंतालीस का एवरेज है, इंपॉर्टेंट रहेगा, हर टीम पे लेके जा सकते हो। श्रेयस अय्यर की बात करें, देखो पिछले मैच में क्या पारी खेला था भाई, बिरासी रन का शानदार पारी खेला था। यहां पे अड़तालीस का एवरेज है हेड टू हेड में और अट्ठाईस का एवरेज है वेन्यू पे। तो आप क्या करना, जैसे कि शुभमन गिल को अगर ड्रॉप करते हो ना किसी टीम पे, तो श्रेयस अय्यर के साथ जरूर से आप जाना, ठीक है ना। सूर्य कुमार यादव को आप ज्यादा टीम बनाते हो तो Grand League में ट्राई कर लेना, अदरवाइज आप छोड़ के चल सकते हो।
साउथ अफ्रीका की तरफ से बात करें भाई टेम्बा बमुआ, उसके बाद आरवन डरसन और एडन मार्करम, डेविड मिलर, ये चार खिलाड़ी खेलते हुए दिखेंगे। अब यहां पे हम रिकॉर्ड देखने वाले, देखो टेम्बा बमुआ का स्टेट्स हम यहां पे देख लेते हैं, चौबीस अट्ठाईस सोलह एवरेज पारी खेल रहा है, हेड टू हेड में चालीस का एवरेज है, मतलब कि इंडिया के अगेंस्ट चालीस का एवरेज है, ठीक है ना। तो टेम्बा बमुआ को आप ट्राई कर सकते हो कुछ टीमों पे, ठीक है। आरवन डरसन बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट होने वाला है इस मैच में, देखना भाई। देखो पिछले मैच में एक सौ तैंतीस रन बनाया था, मैंने पिछले वीडियो में बोला था गजब रहेगा आरवन डरसन की ताबड़तोड़ बैटिंग होने वाली है, मैंने बोला था पिछले वीडियो में और गजब खेल गया, ठीक है ना। अब इस मैच में क्या होगा, देखो हेड टू हेड में एक सौ बीस का एवरेज है, बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट रहेगा, ठीक है ना, लेके जाना। एडन मार्करम की बात करें, पिछले मैच में छह रन, उससे पहले इक्यानवे। अब देखो यहाँ पे चौबीस का एवरेज है बैटिंग से, बारह मैच में दो विकेट लेके गया भाई, तो उतना ज्यादा इंपॉर्टेंट नहीं होगा, लेकिन आप कुछ टीमों पे ट्राई कर सकते हो, जैसे चार टीम बनाते हो तो एक टीम पे ट्राई करना, ज्यादा टीमों पे मत ट्राई करना, ठीक है ना। डेविड मिलर की बात करें, या लगातार अच्छा पारी खेल रहा है, मतलब कि एक एवरेज पारी खेल के दे रहा है आपको, सत्ताईस का एवरेज है बैटिंग से, आप Grand League में ट्राई करना, ठीक है। चलो आगे बढ़ते हैं, आगे यहां पर बढ़ते हैं ऑलराउंडर सेक्शन में। ऑलराउंडर सेक्शन में हम यहां पे जान लेते हैं कि इंडिया की तरफ से कौन खेल रहा है और यहां पे साउथ अफ्रीका की तरफ से कौन खेल रहा है। तो देखो यहां पे रविंद्र जडेजा इंडिया की तरफ से खेलता हुआ दिखेगा और साउथ अफ्रीका की तरफ से मार्को जेनसन। अब ये देखो रविंद्र जडेजा की बात करें, लगातार अच्छा कर रहा है। यहां पे देखो हेड टू हेड में जब साउथ अफ्रीका के अगेंस्ट खेलता है तो बैटिंग का एवरेज है बत्तीस, उसके बाद नौ मैच में दस विकेट लेके गया हुआ है और वेन्यू पे चार मैच में नौ विकेट है, बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट रहेगा लेके जाना, ठीक है ना। अब देखो साउथ अफ्रीका की तरफ से बात करें मार्को जेनसन तो लगातार अच्छा कर रहा है, यहाँ पे हालांकि दो मैच खेला हुआ है, चौदह रन बनाया हुआ है और विकेट नहीं मिला हुआ है, लेकिन अभी फॉर्म में है मार्को जेनसन, अभी फॉर्म में है। ये पिछला रिकॉर्ड है लेकिन अभी फॉर्म में है, जरूर से लेके जाना अपनी टीम पे, कंसीडर करना, ठीक है। चलो आगे बढ़ते हैं और यहां पर सबसे पहले हम बॉलिंग सेक्शन में देख लेते हैं। ये सेक्शन बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट होने वाला है क्योंकि यहां पर रन के साथ साथ ना भाई विकेट्स भी अच्छे खासे गिरते हैं, तो आपको ध्यान में रखना होगा कि कौन बॉलर यहां पर विकेट्स लेने वाला है, ये बहुत बारीकी से आपको समझना होगा, ठीक है। चलो यहां पर इंडिया की तरफ से मोहम्मद शमी, कुलदीप यादव, जसप्रीत बुमराह और मोहम्मद सिराज, ये चार खिलाड़ी खेलते हुए दिखेंगे। अब ये चार खिलाड़ी में से किसको आपको ड्रॉप करना है, किसको लेके जाना है, फाइनली ये मैं बताने जा रहा हूं। मोहम्मद शमी की तो बात ही अलग है भाई, लगातार अच्छा कर रहा है, यहाँ पे चार मैच में ग्यारह विकेट है हेड टू हेड में, एक मैच में जीरो विकेट है, लेकिन अभी मोहम्मद शमी बहुत ही जबरदस्त फॉर्म में है, छोड़ के जा, मत जाना, ठीक है ना, लेके जाना। कुलदीप यादव की बात करें, देखो पीछे मैच में जीरो विकेट, उससे पहले दो, उससे पहले दो, लेकिन हेड टू हेड में गजब रिकॉर्ड है। जब साउथ अफ्रीका के अगेंस्ट खेलता है ना भाई, तो हर मैच में ढाई विकेट लेता है। देखो दस मैच में चौबीस विकेट है, वेन्यू पे भी दो मैच में छह विकेट है, बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट रहेगा, बहुत कम लोग लेके जाएंगे। जसप्रीत बुमराह की बात करें, लगातार अच्छा कर रहा है, ग्यारह मैच में सत्रह विकेट है हेड टू हेड में, उसके बाद दो मैच में एक विकेट है। वेन्यू पे हालांकि अच्छा रिकॉर्ड नहीं है, लेकिन हेड टू हेड में अच्छा रिकॉर्ड है, लेके जाना। मोहम्मद सिराज की बात करें, पिछले मैच में तीन विकेट, उससे पहले जीरो, यहां पे देखो तीन मैच में पांच विकेट है हेड टू हेड में, ठीक है ना, और वेन्यू पे एक मैच में तीन विकेट है, ये भी इंपॉर्टेंट रहेगा। लेकिन यहां से आपको मुझे लगता है कि तीन प्लेयर को लेके जाना ही चाहिए।
अब वो कॉम्बिनेशन आप लगा सकते हो, जैसे मोहम्मद शमी के साथ कुलदीप यादव, जसप्रीत बुमराह को एक टीम पर रख लिया, उसके बाद मोहम्मद शमी के साथ जसप्रीत बुमराह और मोहम्मद सिराज को एक टीम पर रख लिया, उसके बाद कुलदीप यादव, जसप्रीत बुमराह, मोहम्मद सिराज को एक टीम पर रख लिया। ऐसे आप करके जा सकते हो ताकि जो भी मतलब चले ना तीनों तीनों खिलाड़ी वो आपकी टीम पे होने चाहिए और जो ना चले वो आपकी टीम से बाहर होने चाहिए। ऐसे अगर कॉम्बिनेशन लगाओगे ना तो ऐसा ही होगा, ठीक है। साउथ अफ्रीका की तरफ से बात करें, केशव महाराज, कगिसो रबाडा और जी कोटजी, लुंगी नगरी, ये तीन खिलाड़ी खेलते हुए दिखेंगे। अब देखो यहां पर इंपॉर्टेंट कौन होगा। केशव महाराज की बात करें, लगातार अच्छा कर रहा है भाई, पांच मैच में चार विकेट है, हेड टू हेड में कोई खास रिकॉर्ड नहीं है, लेकिन फिर भी आप जरूर से कुछ टीमों पर ट्राई करना। कगिसो रबाडा यहां पे बहुत इंपॉर्टेंट हो सकता है, लगातार अच्छा कर रहा है, चौदह मैच में बीस विकेट है, तो कगिसो रबाडा अच्छा हो सकता है, ट्राई करना, ठीक है ना। जी कौटजी की बात करें, लगातार अच्छा कर रहा है, यहाँ पे रिकॉर्ड नहीं है और वेन्यू पे भी रिकॉर्ड नहीं है, तो जी कौटजी यहाँ पे सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट होगा। लुंगी नगेरी की बात करें, पिछले मैच में जीरो, उससे पहले यहां पर देख सकते हो लगातार अच्छा कर रहा है, नौ मैच में सत्रह विकेट है, मतलब कि डबल, लगभग डबल विकेट है। इंडिया के अगेंस्ट खेलता है ना तो हर मैच में डबल विकेट लेके जाता है, तो इंपॉर्टेंट रहेगा लेके जाना। बस एक टीम पे छोड़ के जा सकते हो आप, बाकी चार टीम अगर बनाते हो ना तो तीन टीम पे तो लुंगी नगेरी को रखना ही है। चलो अब ये चीज मैंने आपको सब कुछ बता दिया, अब इसके अकॉर्डिंग आप अपनी टीम को बड़े आसानी से कॉम्बिनेशन दे सकते हो। चलो आगे बढ़ते हैं, यहां पर हम देख लेते हैं प्लेयर बैटल मैचअप। मैचअप यहां पे देखना बहुत जरूरी है भाई। देखो यहां पर फाइनली आपको पता चलेगा कि कौन ऐसा बॉलर है जो किस बैट्समैन के लिए खतरा है और कौन ऐसा बैट्समैन है जो किस बॉलर के आगे स्ट्रगल करता है। इसके अकॉर्डिंग आप अपनी टीम में बॉलर को कंसिडर करके उस बैट्समैन को ड्रॉप कर सकते हो जिसका रिकॉर्ड अच्छा नहीं है। तो इसका स्क्रीनशॉट ले लो आप। चलो चलो दोस्तों, join our Telegram channel, link in description first comment, ये जरूर से कर लेना। अब यहां पे ओवर बॉलर बाय बॉलर्स देख लेते हैं भाई। यहां पर देखो इंडिया की तरफ से जसप्रीत बुमराह और मोहम्मद सिराज, ये दोनों ओपनिंग करता हुआ आपको दिखेगा। अब देखो पावर प्ले में जसप्रीत बुमराह और मोहम्मद शमी, उसके बाद डेथ ओवर मोहम्मद सिराज और मोहम्मद शमी और जसप्रीत बुमराह। अब यहां आ जाते हैं साउथ अफ्रीका की तरफ से, तो स्टार्टिंग ओवर मार्को जेंसन और लुंगी नगेरी। बात करें पावर प्ले में तो मार्को जेंसन, रवाडा और जी कौरजी, उसके बाद डेथ ओवर रवाडा, जी कौरजी और लुंगी नगेरी और मार्को जेंसन। तो ये मैंने आपको प्ले बॉलर्स के बारे में बता दिया। अब इसके अकॉर्डिंग आप अपनी टीम में बॉलर्स को बड़े इजीली कंसीडर कर सकते हो। अब हम नौ फिक्स प्लेयर बताने वाले हैं आपको। सबसे पहले हम चलते हैं यहां पर प्लेइंग इलेवन में। देखो यहां पर इंडिया की तरफ से मैं पांच फिक्स प्लेयर लेके जाऊंगा और मैं साउथ अफ्रीका की तरफ से चार फिक्स प्लेयर लेके जाऊंगा और पांच टर्म प्लेयर बताने वाला हूं। इंडिया की तरफ से एक टर्म प्लेयर और चार टर्म प्लेयर मैं बताऊंगा साउथ अफ्रीका की तरफ से, ठीक है ना। चलो जान लेते हैं यहाँ पे कौन कौन फिक्स लेके जाएंगे हम। तो देखो यहां पर सबसे पहले कलर थोड़ा सा चेंज कर लूं ताकि आपको आसानी हो। देखो यहां पे रोहित शर्मा मेरा फिक्स प्लेयर होगा इस मैच में, ठीक है। विराट कोहली फिक्स होगा मेरा इस मैच में, ठीक है ना। लोकेश राहुल फिक्स होगा, ये तीन हो गए। अब दो और, कुलदीप यादव मेरा, रविंद्र जडेजा यहां पे फिक्स होगा, ठीक है। उसके बाद यहां पे मोहम्मद शमी मेरा फिक्स होगा। ये पांच खिलाड़ी मेरे यहां पे फिक्स होंगे, ठीक है ना। अब चार प्लेयर मैं आपको बताने वाला हूं कहां से, साउथ अफ्रीका की तरफ से। चलो उससे पहले दोस्तों यहां पर मैं बताता हूं, यहां पर ट्रम्प प्लेयर कौन है, वो एक जो हो सकता है ट्रम्प प्लेयर कुलदीप यादव यहां पे ट्रम्प प्लेयर हो सकता है भाई। इस मैच में कम लोग लेके जाएंगे, लेकिन आपको लेके जाना है क्योंकि रिकॉर्ड हेड टू हेड में बहुत ही तगड़ा है। कुलदीप यादव ट्रम्प प्लेयर हो सकता है। अब चलो आगे बढ़ते हैं और हम जान लेते हैं यहां पर साउथ अफ्रीका की तरफ से चार आ, फिक्स प्लेयर, उसके बाद चार ट्रम्प प्लेयर, ये मैं आपको बताने वाला हूं, बिल्कुल बारीकी से समझना। क्विंटन डिकॉक मेरा फिक्स प्लेयर रहेगा, आर वन डर्सन मेरा फिक्स प्लेयर रहेगा। उसके बाद मैं आपको बता दूं यहां पर देखो मार्को जेंसन मेरा फिक्स प्लेयर रहेगा, उसके बाद यहां पर जी कौरजी मेरा फिक्स प्लेयर रहेगा। ये चार खिलाड़ी मेरा फिक्स हो गया। अब देखो यहां पे चार ट्रम्प प्लेयर मैं बताने वाला हूं आपको। तो यहां पे लुंगी नगेरी ट्रम्प खिलाड़ी होगा, ठीक है ना, एक ये हो गया। उसके बाद केशव महाराज यहां पे ट्रम्प प्लेयर हो सकता है। अब देखो यहां पर आओ, टेम्बा बमुआ यहां पे ट्रम्प प्लेयर साबित हो सकता है, हेनरिच क्लासेन ट्रम्प प्लेयर साबित हो सकता है। ये चार खिलाड़ी ना मेगा Grand League के पॉइंट ऑफ व्यू से आप लेके जा सकते हो, कम लोग लेके जाएंगे, इसका फायदा उठा सकते हो आप। ट्राई करना भाई, ट्राई। Grand League क्या है भाई, संभावनाओं को क्रिएट करना है भाई। क्या पता यार अगर ऐसा हो गया ना भाई तो एक तरफा विन कर जाओगे, कोई दूर दूर तक नजर नहीं आएगा, ठीक है ना। चलो अब हम सीधा चलते हैं, कहां चलते हैं भाई, सीधा हम टीम पे चलते हैं, टीम का रिव्यू करते हैं और सीबीसी का कंटेंडर यहां पे बताएंगे। उससे पहले गिब्बे का सवाल पूछ लेता हूं। गिब्बे का सवाल है, रोहित शर्मा कितने रन बनाएगा? आपको पांच के अंतर में बताना है, जैसे कि पचासी से नब्बे, नब्बे से पंचानवे। मैं ये एग्जाम्पल दे रहा हूं, बाकी आप अपने हिसाब से आपको जो लगता है ना वो आप बता सकते हो, ठीक है ना, कमेंट कर सकते हो। तो जाओ फटाफट से कमेंट करना स्टार्ट कर दो और अपने दोस्तों में शेयर जरूर से करना भाई, भाई का सपोर्ट करो यार, शेयर जरूर से कर देना और लाइक नहीं किया है तो लाइक जरूर कर लेना वीडियो को, ठीक है। चलो यहां पर टीम रिव्यू कर लेते हैं। सेफ टीम मैंने एक लिया हुआ है और एक रिस्की टीम लिया हुआ है। अब देखो सेफ में मैंने किसी को लिया हुआ है तो क्विंटन डिकॉक को मैंने विकेट कीपर सेक्शन में लिया हुआ है, केएल राहुल को लिया हुआ है। बैटिंग सेक्शन में रोहित शर्मा, विराट कोहली और यहां पे शुभमन गिल को लिया हुआ है। आप यहां पे शुभमन गिल की जगह श्रेयस अय्यर को भी ट्राई कर सकते हो। आर वन डर्सन का भी यहां पे आपके पास ऑप्शन है, वो भी ट्राई कर सकते हो। अब देखो यहां पर बात कर लें ऑलराउंडर सेक्शन में तो ए मार्करम को मैंने यहां पे लिया हुआ है, एम जेनसन को कैप्टन बनाया हुआ है और रविंद्र जडेजा को लिया हुआ है। यहां पे ए मार्करम को यहां नीचे शिफ्ट कर सकते हो और यहां पे आप किसको लेके जाना, यहां पे सिराज को भी ट्राई कर सकते हो, कुलदीप यादव को भी ट्राई कर सकते हो। अब देखो यहां पे रिस्की टीम में मैंने किसको लिया हुआ है, यहाँ पे क्विंटन डिकॉक को मैंने लिया हुआ है, ठीक है ना। विकेट कीपर सेक्शन में लोकेश राहुल को यहाँ पे मैंने ड्रॉप किया हुआ है। अब देखो बैटिंग सेक्शन में रोहित शर्मा को कैप्टन यहाँ पे बना हुआ है, विराट कोहली को लिया हुआ है, उसके बाद आर्वन डर्सन और शुभमन गिल को लिया हुआ है, ठीक है ना। यहाँ पे ए मार्करम को लिया, मार्को जेंसन को लिया हुआ है, शुभमन गिल की जगह यहाँ पे रविंद्र जडेजा को ट्राई कर सकते हो। अब देखो यहाँ पे बॉलिंग सेक्शन में जसप्रीत बुमराह को वाइस कैप्टन और के रवाडा और यहाँ मोहम्मद शमी और मोहम्मद सिराज, तो कुछ ऐसा रिस्की टीम है। अब हम सीबीसी का कंटेंडर यहाँ पर देख लेते हैं। तो देखो सेफ सीबीसी सबसे पहले बताऊंगा, तो सेफ सीबीसी में होगा एक तो Quinton de Kock safe CB होगा, सीबीसी होगा, उसके बाद रोहित शर्मा यहाँ सेफ होगा, विराट कोहली सेफ होगा, बाकी यहाँ पे मार्को जेनसन को भी आप सेफ सीबीसी में ट्राई कर सकते हो चूंकि बहुत अच्छे फॉर्म में, ठीक है ना। अब यहाँ पे देखो रिस्की कौन कौन होगा, Shubman Gill risky as a risky, ठीक है ना। उसके बाद यहाँ पे Jasprit Bumrah as a risky, Mohammed Shami as a risky, ये मैंने आपको बता दिया। तो इसके अकॉर्डिंग आप अपनी टीम में सीबीसी रोटेट कर सकते हो। तो दोस्तों उम्मीद करता हूं ये वीडियो आपके लिए काफी इंपॉर्टेंट होगा। अगर पसंद आए तो एक लाइक करके जरूर से जाना और कमेंट सेक्शन में अपना सुझाव जरूर से देना वीडियो आपके लिए कैसे रही। तो चलो दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you so much.